दोस्तों, मैं आप सभी का अपने इस चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरी गुजारिश है, जिस किसी ने भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी क्लिक कर लें, ताकि आगे से आपको मेरे दूसरे वीडियोस भी जो है नियमित रूप से मिलते रहें। तो आज मैं आप लोगों के साथ में दम तोड़ती democracy के बारे में जो है वो थोड़ा डिस्कस करना चाहता हूँ। और मैं ये ऐसा क्यों कह रहा हूँ और मैं मुझे ये वीडियो बनाने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई, तो उसके बारे में मुझे थोड़ा सा डिस्क्राइब करना होगा। तो उसके कुछ मैं यहाँ पर चुनिंदा उदाहरण देना चाहूँगा। वैसे तो उदाहरण बहुत सारे हैं, तो उनमें से पहला है हमारे मुंबई के जो है एक बीएमसी कमिश्नर हुआ करते थे खैरनार साहब। तो वो खैरनार साहब जो है अपने खुद के सेल्फ डिसीजन लेके और इलीगल कंस्ट्रक्शन ये जो है उन्होंने बहुत सारे डेमोलिश किए, ध्वस्त किए, और उनको जो है कभी किसी कोर्ट ने या किसी पॉलिटिकल पार्टी ने कभी भी जो है हस्तक्षेप नहीं किया। और वो अपने करियर में ऑलमोस्ट जो है मिस्टर क्लीन रहे और वो अपनी पोस्ट पे जो है बहुत पावरफुल थे। Democracy ने जो है उनको एक बहुत अच्छा खासा पावर दिया था। उसके बनिस्बत जो है कंपैरिजन में मैं आज की आज एक उदाहरण देना चाहूँगा कि वो एक कंगना रनावत है जिनका एक इलीगल शेड जो है वो डिमोलिश कर दिया था बीएमसी ने, लेकिन उसके बाद जो है कोर्ट ने और गवर्नर साहब ने और भी बहुत सारे लोगों ने बहुत हाई हल्ला मचाया। तो ये सब देख के दुख होता है कि आज जो है हमारी संस्थाओं का जो है पावर पावर कमज़ोर होता जा रहा है। दूसरा उदाहरण जो है हमारे पुलिस अधिकारी थे जिनका नाम जे एफ रेबरे साहब था, तो वो मुंबई में भी नियुक्त थे। बाद में उनके उस आ, उनका जो सख्ती और जो डिसिप्लिन और उनको अनुशासन जो था उनका, जो उनको डिसीजंस थे उनको देखते हुए उनको पंजाब में भी उनको नियुक्त किया गया था। तो उनसे जो है लॉ एंड ऑर्डर बहुत जो है मेंटेन रहता। और आजकल मैं देख रहा हूँ कि एक दो पैसे का पत्रकार मुंबई पुलिस कमिश्नर को चिल्ला चिल्ला कर कहता है कि आप क्या कर लोगे, आप क्या कर लोगे। तो ये सब देख के बहुत दुख होता है कि हमारी democracy किस गर्त में जा रही है। एक और उदाहरण जो है वो मैं देना चाहूँगा यहाँ पर। किरण बेदी को आप सभी लोग जानते हैं, वो इस वक्त पांडुचेरी की जो है गवर्नर हैं। वो कभी किसी वक्त में जो है दिल्ली में ट्रैफिक पुलिस कमिश्नर हुआ करती थी। उन्होंने इलीगल पार्किंग्स में जो है वीआईपीज़ गाड़ियाँ जो है पीएमओ स्टाफ की, वो क्रेन के ऊपर जो है उन्होंने हैंग कर दी थी ताकि आगे से जो है वो वहाँ पर ना पार्क करें। तो उनकी इस बहादुरी पर जो है उस वक्त प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हुआ करती थी, उन्होंने उसको जो है लंच पे जो है उनको बुलाया, अपने साथ जो है लंच खिलाया और उनको जो है प्रेरित किया कि आपने जो है बीइंग अ लेडी जो है बहुत अच्छा काम किया है। और उसके कंपैरिजन में जो है आज मैं आपको बता रहा हूँ कि एक इलेक्शन कमीशन के एक ऑब्जर्वर थे जिन्होंने ओडिशा में मोदी साहब का जो है हेलीकॉप्टर चेक कर लिया, तो जिसके चलते जो है उस ऑब्जर्वर को जो है सस्पेंस कर दिया गया। अगला उदाहरण मैं टी एन शेषन साहब का देना चाहता हूँ, जो कि इलेक्शन कमिश्नर जो होके गुजरे हैं। उन्होंने अपने कार्यकाल में बहुत सारे सुधार अपने सेल्फ डिसीजन लेके जो है उन्होंने किए। उन्होंने किसी पार्टी का हस्तक्षेप बर्दाश्त नहीं किया और उन्होंने काफ़ी जो है त्रुटियां थी चुनाव में, इलेक्शंस में, उन्होंने उसको दूर करने की पूरी भरकस कोशिश की और सख्त कानून भी बनाए। उनमें से मैं कुछ चुनिंदा आपको गिनाना ज़रूर चाहूँगा यहाँ पर। जैसे वोटी आई का वोटर आई कार्ड जो है उन्होंने यही इंट्रोड्यूस किया था और धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे जो है वो वोट मांगने के लिए भी उन्होंने बैन किया। और जो ये लोग खर्च करते हैं चुनाव प्रचार में, उसके ऊपर भी जो है उन्होंने एक लिमिट लगाई। और जितने भी जो डिक्लेरेशन वेरिफिकेशन बहुत सारे जो है उन्होंने जो है इतने सख्त कानून बनाए कि राजनेता लोग उनसे डरने लगे थे। वो 96 तक थे और उसके बाद में उनके ही रिफॉर्म्स किए हुए जो है कानूनों के चलते 99 में जो है 1488 जो है कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई हुए, इसलिए कि उन्होंने जो है अपना हिसाब किताब नहीं दे पाए। और 14,000 चौदह हज़ार कैंडिडेट इसलिए ये डिस्क्वालीफाई हुए कि वो उनके जो डिक्लेरेशन था जो है वो सही नहीं था, फॉल्स डिक्लेरेशन था। तो आजकल जो है आपको सबको पता है कि एक इलेक्शन में कोई कहता है कि मैं मैट्रिक पास हूँ और दूसरे इलेक्शन में कहता है कि मैं ग्रेजुएट हूँ, सेम कैंडिडेट, लेकिन वो डिस्क्वालीफाई नहीं होता। और जाति, धर्म, इन सब के नाम पर जो है वोट मांगा जाता है और लालच भी दिया जाता है वोटरों को, जो कि टी एन शेषन साहब ने बैन किया था कि आप वोटर को जो है लालच नहीं दे सकते। ये सब जो है एकदम उल्टे हो रहा है और कोई डिस्क्वालीफाई नहीं होता, कोई कानून को फॉलो नहीं करता है। और आज के मैं आपको एक और उदाहरण देना चाहूँगा कि एक जॉर्ज फर्नांडिस हुआ करते थे, उन्होंने उन्नीस सौ चौहत्तर में एक बहुत बड़ी जो है रेल हड़ताल की थी। 20 दिन तक जो है सारी भारतीय रेल सेवा जो है ठप रही, बंद रही एकदम से। उस वक्त भी जो है प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी और एक प्रोटेस्ट करने का अधिकार सबको है, इसके चलते जो है लोकतंत्र ने उनको जो है वो अधिकार दिया था जॉर्ज फर्नांडिस को, और वो कर पाए। लेकिन मैं नहीं समझता कि आज की तारीख में इतनी बड़ी कोई जो है हड़ताल या स्ट्राइक कोई कर पाए और आवाजाही को, रेल को ऐसा कोई रोक के दिखा दे, नहीं कर सकता है। और एक हमारे अन्ना हजारे साहब थे, अन्ना हजारे साहब, <clears throat> उन्होंने तो जो है हद कर दी।
ब्लैक मनी और पता नहीं क्या क्या लोकपाल और ये वो सब अटरम सटरम बहुत सारा बवंडर उन्होंने जो है वो इकट्ठा करके और जंतर मंतर पे जो है और कभी यहाँ कभी भूख हड़ताल, कभी ये, कभी बहुत सारा ड्रामा किया उन्होंने। इतना ड्रामा किया कि जैसे कि बहुत बड़े देशभक्त हैं वो। लेकिन आखिर अब क्या है, अब देश जो है ऐसे ऐसे हालातों से गुजर रहा है, वो कहाँ पर है, वो कहाँ पर है वो? और आज की तारीख में जो है वो ये कर सकते हैं? नहीं कर सकते। वो उफ तक नहीं कर सकते हैं, ना कोई आवाज़ कर सकते हैं, छू नहीं कर सकते हैं। उन्होंने भी लोकतंत्र का बहुत बड़ा फ़ायदा उठाया। उनको भी पता है कि आज जो है लोकतंत्र नहीं रहा, अगर मैं जाऊंगा तो मैं कहाँ पहुँच जाऊंगा, उनको भी पता ही है। तो मेरे कहने का मतलब ये है मेरे प्यारे दोस्तों, आज के जो हालात हैं उन सब के हम लोग जिम्मेदार हैं, क्योंकि हम सब लोग चाहते थे कि बदलाव हो और वो बदलाव हो गया है। क्योंकि एक इंसान की एक फितरत है, नेचर है कि हम सब जो हैं एक जैसी परिस्थिति में रह ही नहीं सकते। एक्चुअली हम हमेशा जो है बदलाव चाहते हैं। अभी जो ज़्यादा सुख हो या ज़्यादा दुख हो, हम नहीं रहना चाहते, एक परिस्थिति में नहीं रह सकते। तो अभी बदलाव तो हो चुका है और मेरी तो यही मानना है कि आज हमारी democracy जो है अंतिम सांसें ले रही है और आज इसको Goodbye बोलने का वक्त आ गया है। आज इसको Goodbye बोलने का वक्त आ गया है। बहुत दुख के साथ मुझे जो है ये कहना पड़ रहा है कि वो अंतिम सांसें ले रही है अपनी। और बस मैं इतना ही जो है आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि अगर ये मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो इसको लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर अपनी राय रखें, ताकि मुझे भी आगे वीडियोस बनाने का हौसला मिलता रहे। और इसी के साथ मैं आप लोगों से विदा लेना चाहूँगा। जय हिंद।